हेलो फ्रेंड, नमस्कार, welcome my YouTube channel study twelve में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, तो आज हम लोग जो करेंगे वो होगा आपका प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच होगा। ठीक है, ये प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच होगा आपका करंट अफेयर्स का, ठीक, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती या फिर अदर एग्जाम जो भी चल रहे हैं, वीडियो या फिर कोई भी हो, करंट अफेयर्स तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आज की ये वीडियो। साथ ही एक रिक्वेस्ट ये भी है कि अगर आप ऑनलाइन ईयर पढ़ाई कर रहे हैं यानी ऑनलाइन ईयर तैयारी कर रहे हैं तो आप प्लीज़ ना करिए। क्यों? इसलिए कि अगर आपके सामने चार ऑप्शन हो जाए आ जाएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, उस टाइम आपका दिमाग नहीं काम करेगा। तो जहाँ तक कोशिश करिए कि आप जो है बहुविकल्पीय टाइप जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है, जिससे आपका रिदम बना रहे और एग्ज़ाम क्लियर हो सके, सिलेक्शन आसानी से मिल सके। तो प्लीज़ जितना कम हो सके उतना कम ऑनलाइन ईयर की तैयारी करिए, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। जो हमारे नए व्यूवर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले लेंगे और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न यह है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही होना चाहिए, किसको सम्मानित किया गया है, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, ठीक है, ए बी दोनों, ठीक है। विराट कोहली, मीराबाई चानू दोनों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ओके, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का पहला पैरालंपिक भवन किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ठीक, आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही होगा? ठीक, आपको क्या लग रहा है इसका आंसर कौन सा होना चाहिए? तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका हरियाणा। जो पैरालंपिक भवन है वो हरियाणा राज्य में स्थापित किया जाएगा, भारत का पहला राज्य होगा। ये भी इम्पोर्टेंट, पहला नाम आया इम्पोर्टेंट हुआ, ठीक। अगला प्रश्न है, बाईसवें राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 2022 में किस देश में प्रस्तावित है? तो फ्रेंड ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इनमें से कौन सा सही ऑप्शन है ये बताना है। तो मेरी तरफ से इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इंग्लैंड। इंग्लैंड में बाईसवें राष्ट्रीय खेल मंडल का आयोजन जो होगा वो इंग्लैंड में होगा 2022 में आपके। अगला प्रश्न है, 16 वर्षीय वो बालिका जिसने 17 मई 2018 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर सबसे कम उम्र की भारतीय लड़की बनी। तो ये चार ऑप्शन दिए हुए उनमें से कौन सा सही है, यानी उस लड़की का नाम क्या है, ठीक। तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए शिवांगी पाठक। बहुत ही कमाल की बात है कि 16 वर्षीय बालिका है, 17 मई 2018 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करके वो भारत की सबसे कम उम्र की बालिका बनी। तो ठीक है, बालिका भी आगे जा रही है, बहुत खुशी की बात है। तो चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने सभी जीव जंतुओं को विधिक व्यक्ति का दर्जा दिया? ठीक, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपको ऑप्शन सी, ठीक है, उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य ने सभी जीव जंतु को विधिक व्यक्ति का दर्जा दे दिया है। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भाषाओं में से कौन भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है? तो फ्रेंड ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, इनमें से ये बताना है कि इनमें सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है। तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बंगाली। बंगाली भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है। ठीक, अगला प्रश्न है, इन भाषाओं में से, ठीक, इन भाषाओं में से बंगाली भाषा सबसे अधिक बोली जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भाषाओं में से भारत में सबसे कम बोली जाने वाली भाषा है। तो फ्रेंड ये रहे चार ऑप्शन आपके सामने। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर आपको क्या लग रहा है, क्या है? तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा ए, संस्कृत। ऐसी भाषा है जो सबसे कम बोली जाती है भारत में। ये एग्जाम में पूछ चुका और कई बार आ चुका, आप लोग को मालूम था कि नहीं हो सकता मालूम हो, ठीक है, तो सत्तर परसेंट को तो मालूम ही रहा होगा। चलिए अगला प्रश्न है, देश का पहला डॉग पार्क किस जगह बनाया गया है? ठीक है, डॉग पार्क। तो फ्रेंड आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही होगा? तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, हैदराबाद में डॉग पार्क बनाया गया। ठीक है, ये देश का पहला डॉग पार्क है। यहाँ पे अपने कुत्ते को ले जाओ और सब सफाई या फिर टहलना या फिर अलग से इन लोगों की व्यवस्था सब रहती है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, शिक्षक और छात्र का अनुपात सबसे खराब किस राज्य में है? तो अगर आप लोग शिक्षक बनने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन तो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बिहार। बिहार में शिक्षक और छात्र का अनुपात सबसे खराब है, लगभग पैंसठ या तिरसठ के करीब है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय स्वच्छता रिपोर्ट 2018 में कौन सा शहर तीसरे स्थान पर रहा? तो इनमें से बताना ये है कि कौन सा ऐसा शहर था जो तीसरे स्थान पर था। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका चंडीगढ़। ठीक, इंदौर क्या है, ये पहले स्थान पे था, ये तो मालूम होगा आपको। अगर पहला स्थान इंदौर, तीसरे पे चंडीगढ़, ठीक है, दूसरे पे आपका भोपाल था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, विद्युतीकरण होने वाला भारत का वो आखिरी गांव लीसांग किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही होगा? तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, मणिपुर। मणिपुर ये सही होगा। विद्युतीकरण होने वाला भारत का वो आखिरी गांव, ठीक है, भारत का आखिरी गांव जहाँ पे विद्युत व्यवस्था नहीं थी वो है लीसांग गांव, ठीक, वो है आपके मणिपुर में, वहाँ पे विद्युतीकरण हो गया, यानी पूरे भारत में विद्युतीकरण हो गया। ओके, अगला प्रश्न है, स्मार्ट सिटी के रूप में चुना जाने वाला सौवां और अंतिम शहर कौन सा है? वो ऐसा कौन सा शहर है स्मार्ट सिटी का जो सौवां और अंतिम शहर है? ठीक, आपके सामने चार ऑप्शन, इनमें से कौन सा सही होगा? तो फ्रेंड मेरी तरफ से जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका शिलांग में। ठीक है, यहाँ पे सौ स्मार्ट सिटी को चुनना था तो जो लास्ट था वो शिलांग है। शिलांग कहाँ पे है ये तो आपको मालूम होगा, नहीं मालूम है तो कमेंट बॉक्स में बताइए शिलांग कहाँ पे है। अगला प्रश्न है, भारत में कुल वनावरण भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? ठीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आएगा पक्का आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। ठीक, तो चलिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, twenty one point five four, ठीक, इतना क्या है भौगोलिक क्षेत्र का वनावरण है। अगला प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी स्वास्थ्य सूचकांक 2018 में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? फ्रेंड ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा सही है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, नीति आयोग द्वारा जो जारी स्वास्थ्य सूचकांक 2018 है उस पर जो प्रथम स्थान पे है वो हमारा केरल राज्य है। ठीक है, वो केरल राज्य हो गया। चलिए अगला प्रश्न है, यूएनडीपी की मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट 2018 में भारत को किस स्थान पर रखा गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट, पूछ चुका है, कई बार पूछ चुका है। तो चलिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, भारत को 130वें स्थान पर रखा गया। तो पहले स्थान पे कौन है? तो पहले स्थान पे आपके नॉर्वे है। ठीक है फ्रेंड, याद कर लेना, पहले स्थान पे यहाँ पे नॉर्वे है और 130 पे आपका भारत है। ठीक, मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट, ठीक है, यूएनडीपी की। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, सॉरी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स 2018 में भारत किस स्थान पर है? ठीक, तो ये रहे चार ऑप्शन आपके, इनमें से कौन सा सही है? तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, 112 पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत 112 पे है। ठीक, तो पहले पे आपका कौन है? पहले पे आपका स्वीडन है। ठीक है, पहले पे आपका हो गया स्वीडन। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, ब्रिक्स का दसवां शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? ठीक, जो दसवां शिखर सम्मेलन हुआ है किस देश में आयोजित किया गया? तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका में। ब्रिक्स का जो दसवां शिखर सम्मेलन है वो दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया। इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ प्रस्तावित है? जो हुआ नहीं है, अभी प्रस्तावित है। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इनमें से कौन सा सही होगा? तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, ब्राज़ील में। ग्यारहवां जो है ब्राज़ील में अभी प्रस्तावित है और दसवां जो है आपका कहाँ पे हुआ है? दक्षिणी अफ्रीका में। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, यूनेस्को ने किस शहर को विश्व पुस्तक राजधानी 2019 घोषित किया? ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो फ्रेंड जो इसका राइट आंसर वो हो जाएगा शारजाह। यूनेस्को ने शारजाह को विश्व पुस्तक, ठीक, की राजधानी घोषित किया। किसको? शारजाह को। ये आपको मालूम होना चाहिए, शारजाह को। ठीक, अगला प्रश्न है, Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार कौन सा देश 2018 में हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश है? ठीक, तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका भारत। इंडिया जो है Stockholm International Peace Research Institute के मुताबिक 2018 में आयातक देश में सबसे बड़ा है। किसमें? हथियारों का। ठीक, हथियारों का आयातक देश में सबसे आगे है आपका भारत। ठीक, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो फ्रेंड लाइक करना और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और कमेंट बॉक्स में ये बताना कि वीडियो में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में करके आप बताना या फिर क्वेश्चन में। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks, best of luck. Okay, अपनी पढ़ाई चालू करिए और जारी रखे रहिए। बाय।